दोस्तों, यो जो चीज़ हम लोगों ने इतने महीने में नहीं सोची थी, इतना अच्छा इन्फ्लेशन का डेटा आ रहा था, इतना अच्छा एक्सपेंशन आ रहा था, बट अचानक से हो गई है। मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, इवन दो इंपॉर्टेंट अपडेट, एक जस्ट आज आई है, एक कल रात की है, और आपको दोनों इसलिए पता होनी चाहिए क्योंकि एक्सपेक्टेड नहीं है जब इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। तो, तो एक एक करके हम लोग डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले ये पूरी अपडेट आपको, अगर आप कहीं पे बिजी हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, फ्री टेलीग्राम चैनल है, जाके ज्वाइन कर लेंगे और आपको मार्केट की सारी अपडेट वहां पे देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आया था जिसने आठ महीने का लो बनाया है। अब आप समझ लो मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई जीडीपी से रिलेटेड है, यानी कि ग्रोथ पे इंपैक्ट आ गया है। ग्रोथ पे इंपैक्ट आ गया है, इन्फ्लेशन तो लगातार बढ़ता चला जा रहा है, इन्फ्लेशन में तो कोई भी वो नहीं इंपैक्ट वो दिख, दिख रहा, तो जीडीपी इंपैक्ट हो रही है, इसका मतलब पीएमआई नंबर खराब आए हैं। और ये अब 57.5 से अगर आप देखेंगे तो 55.5 आ गए हैं। अब इसके नीचे 54, 53 की तरफ पहुंचते हैं तो इसे मॉडरेट माना जाता है, जिसका सीधा इंपैक्ट पड़ता है बैंकों की अर्निंग पे। अगर आपको पता है व्यापार की साइकिल मंदी हो रही है, व्यापार की साइकिल स्लो हो रही है, तो इसका मतलब बैंकों की बैलेंस शीट भी खराब हो रही है। तो आप देख सकते हो कि ये एक बड़ा इंपैक्ट आपको पहले मैंने बता दिया कि ऑलरेडी इतना कॉशियस वैसे ही माहौल है, और ऐसे में नंबर जिनकी एक्सपेक्टेशन थी अच्छे आने की, वो आपको देखने को मिल रहा है आठ महीने के लो पर, जो अपने आप में एक बहुत ही चैलेंजिंग पॉइंट हो गया। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आज कौन सा डेटा आया है, पहले तो मैं आपको बता देता हूं। तो मैं आपको डेट दिखा देता हूं, तीन November, तीन November डेट देखने को मिल रही है। और ये आए हैं S N P global India service PMI. अब आपको ये देखने लेना है, अभी मैं आपको परसेंटेज पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखिएगा यहाँ पे डिस्कशन करूंगा, लेकिन यहां पे भी एक शॉक लगा है क्योंकि ये देखिएगा service economy sees deceleration in growth and pick up in price pressure. तो अगर आप देखेंगे इन्फ्लेशन के बढ़ने के कारण, प्राइसेस के बढ़ने के कारण इनपुट कॉस्ट बढ़ गई है। इनपुट कॉस्ट बढ़ेगी तो आपको पता है इकोनॉमी का डी एक्सेलरेशन होता है, जो कि आपको देखने को मिल रहा है। और ये डी एक्सेलरेशन इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में अच्छी बात बिल्कुल भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नंबर्स आए हैं, देखिएगा बहुत ही ज्यादा चौंकाने वाले आए हैं कि अक्टूबर में जो ग्लोबल पीएमआई का डेटा है जो 61 था सितंबर में, वो सीधा 3 पॉइंट से कम हो गया है, 58.4 हो गया है, जिसका बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था, बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। और इसका मतलब होता है स्लोवेस्ट, ये देखिएगा तो slowest rate expansion since March. तो मार्च क्या हो गया, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, 8 महीने का सबसे स्लोवेस्ट रेट देखने को मिला है। तो आप खुद समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है, जबकि हमारा फेस्टिव सीजन अक्टूबर में कितना था, छुट्टियां कितनी थी, और ये फेस्टिव सीजन की स्टार्टिंग होती है, तो यहाँ पे चीजें एक्सपैंड होते हुए देखने को मिलती हैं, ना कि स्लो होते हुए देखने को मिलती हैं। और आपको पता है कि अगर जीडीपी के साथ भी कॉम्प्रोमाइज हो रहा है और इन्फ्लेशन भी अप है, तो ये कहीं से भी किसी इकॉनमी के लिए अच्छी बात नहीं होती है। आपके सामने देखिएगा ये नंबर आ चुके हैं, 4 मिनट पहले ये नंबर आए हैं, तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा इंपैक्ट है। फिर मैं आपको बताऊंगा ग्लोबल रिसेशन 2020 कि यूरोप में जिन देशों के बारे में पीएमआई के नंबर आए उनमें 3 साल की सबसे कम पीएमआई देखने को मिली है। पीएमआई होती है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी, तो आप समझ लीजिए 3 साल का निचला स्तर देखने को मिला है यूरोप के सारे देशों में। यूरोप ने बढ़ाया पूरी दुनिया का सिरदर्द, आप सब देख सकते हो, नजदीक आई मंदी। तो आप देख सकते हो 20 देशों का जो समूह है, जो डेवलप्ड नेशंस हैं, तो अगर वहां से डिमांड क्रिएट नहीं हो रही है तो वो एक बहुत पेनफुल अपडेट है। और इसका देखिएगा सबसे बड़ा रिकॉर्ड यही है कि अभी डेटा आया तो 7-8 महीने का आपका लो बना है, और सरकार ने भी ये फील करा है कि प्राइस प्रेशर देखने को मिल रहा है इकॉनमी में। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे contraction threshold for the 27 consecutive month, और पीएमआई जो है डिक्रीज हुआ है 58.4 तक, और आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ी बात है। आरबीआई के लिए भी बहुत चैलेंजिंग बात है कि ऐसा कैसे हो रहा है। Growth in service activity in India deaccelerated, जितनी सर्विस सेक्टर था वो भी डी एक्सेलरेट हुआ है, और मैन्युफैक्चरिंग तो ऑलरेडी आपको पता ही है कि कितना ज़्यादा यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बड़ी अपडेट है, कॉम्पिटेटिव प्राइस प्रेशर देखने को मिल रहा है, इन्फ्लेशनरी देखिएगा फोर्सेस के कारण लोगों की सेविंग्स कम हुई हैं, जिस कारण से सर्विस सेक्टर जो अब तक बूम पे था वो डी एक्सेलरेट पे होता है वो देखने को मिल रहा है। तो ये पूरी तरीके से मार्केट के लिए अच्छी अपडेट नहीं है, क्योंकि 55 के नीचे जैसे ही जाएगा तो ये बहुत ही पेनफुल हो जाएगा मार्केट के लिए। तो इसलिए थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा मार्केट पे जब तक कि ये, अ, जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है वो फेस्टिव डिमांड के कारण अपटिक लेना ना शुरू हो जाए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.